नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर आप हमारे सामने देख रहे हैं vivo Y50 का ये बॉक्स और साथ में हाथ में रहता है ये फोन। तो एक बात तो क्लियर हो गई होगी कि यहाँ पर Unboxing नहीं होने वाली है, बल्कि होने वाला है यहाँ पर इसका एक छोटा सा Camera Test. दोस्तों Y15 जो जाना जाता है अपनी बेहतरीन कैमरा परफॉर्मेंस के लिए, क्योंकि यहाँ पर प्रोफेशनल क्वालिटी का कैमरा दे रखा होता है। नॉर्मल क्वालिटी और प्रोफेशनल क्वालिटी में अंतर क्या होता है ये मैं आपको फटाफट बता देता हूँ। जो नॉर्मल क्वालिटी कैमराज होते हैं उनका इस्तेमाल आप पर्सनल यूज़ के लिए कर सकते हैं, बट प्रोफेशनल क्वालिटी की जब बात आती है तो उसका इस्तेमाल आप यूट्यूब पर वीडियोस बनाने के लिए या फिर कुछ एजुकेशनल वीडियोस बनाने के लिए आजकल बहुत सारा चल रहा है, तो इसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कहां पर स्टैंड करता है कैमरा के मामले में ये चीज हम लोग देखेंगे। वहीं दोस्तों ये फोन मुझे मिला है DKG MOBILES की तरफ से, तो अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उनके लिंक्स देखने को मिल जाएंगे। तो फटाफट करते हैं इसका एक छोटा सा Camera Test. अगर आप इसकी Unboxing देखना चाहते हैं तो उसके लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको देखने को मिलेंगे। फिलहाल फटाफट इसका, इसका एक Camera Test कराते हैं और देखते हैं कि क्या खास रहता है इस फोन में आपके लिए। दोस्तों यहाँ पर आप हमारे सामने देख रहे हैं vivo Y50 model को। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं, चूंकि Camera Test होने वाला है तो डिस्प्ले के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो डिस्प्ले का साइज रहेगा वो आपका 6.50 इंचेस का रहेगा और आईपीएस पैनल यहाँ पर आपको दे रखा होता है। हालांकि जो रेजोल्यूशन देखने को मिलता है वो आपका फुल एचडी प्लस का रहेगा, जिससे कि व्यू काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन आएगा। लेकिन ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि यहाँ पर पैनल की क्वालिटी कैसी है। दोस्तों यहाँ पर ब्राइटनेस भी मैंने फुल करा ली है, जिससे कि किसी भी तरीके का आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे, और ऑटो ब्राइटनेस भी बंद कर दिया है यहाँ पर मैंने। और आप चलते हैं बात करते हैं सबसे पहले कैमरा स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो ऊपर की तरफ आपको छोटा सा पंच होल देखने को मिल जाता है, जहां पर आपका रहता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा और बैक पर आपको जो है Quad Camera सेटअप देखने को मिलता है। ये कैमरा सेटअप होता है आपका 13 plus eight plus two plus two megapixel का, जहां पर 13 मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर रहते हैं, 8 मेगापिक्सल के अल्ट्रा वाइड लेंसेस रहेंगे और साथ में 2 मेगापिक्सल की डेप्थ सेंसिंग और 2 मेगापिक्सल के माइक्रो लेंसेस रहते हैं। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं यहाँ पर डिस्प्ले पर काफी ज्यादा खुलकर आ रही है। जो कैमरा सेटअप रहता है वो बहुत ही ज्यादा क्यूट सा रहता है। आप लोग हम लोग चलते हैं बात करते हैं भाई इसकी क्वालिटी के बारे में कि भाई इसकी क्वालिटी कहां पर स्टैंड करेगी। तो सबसे पहले कैमरा पर जाते हैं, नॉर्मल मोड पर फोटो को क्लिक करेंगे, देखेंगे कि क्या इसकी परफॉर्मेंस रहती है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक फोटो को क्लिक कर लिया है और सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं भाई इसकी क्वालिटी कैसी रहने वाली है। एक चीज़ यहाँ पर मुझे यहाँ पर मैंने गौर कर रहा हूँ कि ओरिजिनलिटी को प्रेफर किया गया है कैमरे द्वारा और कहीं ना कहीं शार्पनेस बहुत अच्छी मेंटेन करता है। अगर आप यहाँ पर कॉर्नर्स पर देखेंगे जो ये, ये चीज़ रहती है ये बहुत ही ज़्यादा खुलकर आ रही है। नॉर्मल जो लेंसेज होते हैं वो थोड़े से डिफोकस हो जाते हैं ऐसी जगह पर, लेकिन यहाँ पर ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा खुलकर आपको देखने को मिली है। तो कहीं ना कहीं आप एक तरीके से कह सकते हैं कि जो इसका फोकस करने का तरीका है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन रहता है। अब दोस्तों यहाँ पर मोड तो बहुत सारे हैं, लेकिन यहाँ पर मैं कुछ सिलेक्टेड मोड्स को ही ट्राई करके देखूंगा। तो इसके लिए अभी हम लोग पोर्ट्रेट मोड को भी ऑन करते हैं। फिलहाल हम लोग यहाँ पर जाते हैं, थोड़ा सा पास से क्लिक करते हैं पोर्ट्रेट मोड को और देखते हैं कि बैकग्राउंड कोई ब्लर कर पाता है या नहीं। तो फोकस कर लिया है मैंने इस छोटे से फ्लावर पॉट पर और अगर हम पोर्ट्रेट मोड को चेक करेंगे, हालांकि डिस्टेंस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कम थी तो वो चीज़ खुलकर नहीं आई है, लेकिन ओवरऑल मुझे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन लगा है। एक माइनर ब्लर है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा डिस्टेंस और रखते हैं तो आपको ब्लर और भी ज़्यादा देखने को मिलेगा। और पोर्ट्रेट मोड पर मैं अगर फोकस की बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मेंटेन होता है। शार्पनेस यहाँ पर अगेन मेंटेन होती हुई दिखाई दे रही है, जो कि यहाँ पर थोड़ी सी तारीफ के काबिल रहता है। और यहाँ पर एक चीज़ लगातार मैं देख रहा हूँ हर मोड पर कि ओरिजिनलिटी को यहाँ पर प्रेफर किया गया है। नाइट मोड दे रखा है इसके बारे में, लेकिन अभी हम लोग बाद में आगे चलकर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले यहाँ पर अब हम लोग देख लेते हैं जाकर बहुत सारे आपको और भी मोड दे रखे हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको माइक्रो लेंसेज के सपोर्ट भी देखने को मिलता है, तो फटाफट एक बार माइक्रो लेंसेज को ट्राई करके देख लेते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा क्लोज जाकर मैं फोटो को क्लिक करता हूँ तो इस तरीके से आप माइक्रो लेंसेज पर स्विच कर सकते हैं। और मैं यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा डिटेल से फ़ोटो को कैप्चर करने की कोशिश करता हूँ। एक चीज़ यहाँ पर आप देख रहे हैं भाई, कमाल की क्वालिटी यहाँ पर माइक्रो लेंसेज की तरफ से देखने को मिली है। डिटेल बहुत अच्छे से इसका कैमरा कैप्चर कर रहा है और मुझे यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा है। और एक तरीके से कह सकते हैं कि माइक्रो लेंसेज की क्वालिटी लाजवाब रहती है। टू मेगापिक्सल के यहाँ पर आपको माइक्रो लेंसेज दे रखे हैं, जिन्हें आप यहाँ पर साइड से जाकर स्विच कर सकते हैं। सुपर वाइड एंगल लेंसेज भी दे रखे हैं। नॉर्मल मोड पर आपका जो है एंगल थोड़ा सा छोटा रहता है, तो अभी मैं नॉर्मल पर भी क्लिक कर लेता हूँ और वाइड पर क्लिक कर लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं वाइड को चेक करता हूँ कि यहाँ पर फ्रेम कैसा रहता है और इसके बाद मैं नॉर्मल पर भी क्लिक कर लेता हूँ। तो दोनों में डिफरेंसेस भी पता आपको चल ही जाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप जो फ्रेम देख रहे हैं ये आपका नॉर्मल मोड पर रहता है। हो सकता है आपको ना दिख रहा हो, इसलिए मैं फटाफट इसे ऑटो रोटेट इसका ओपन कर लेता हूँ, जिससे कि आप यहाँ पर इसको देख पाएँ। ये आपका नॉर्मल फ्रेम रहता है जो कि यहाँ पर आपका रहता है। आप देख सकते हैं कि एक लिमिटेड आपका फ्रेम रहेगा, लेकिन एक चीज़ यहाँ पर अगेन मैं कहना चाहूँगा कि ओरिजिनलिटी यहाँ पर प्रेफरेंस आपको दिया गया है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा आपका जो है वाइड एंगल पर जो है इसका डोमेन बढ़ जाता है, बहुत अच्छे से फोकस भी कर पाता है। और साथ ही साथ आप देख सकते हैं जूमिंग क्वालिटी हालांकि थोड़ी सी ऊपर नीचे होती है, आप ज़्यादा जूम नहीं कर सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी इमेज आपको देखने को मिल रही है। नॉर्मल मोड पर अगर आप रहते हैं तो जूमिंग की जो है ऑप्शन बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, लेकिन अगर आप वाइड एंगल पर रहते हैं तो जूम थोड़ा सा कमज़ोर हो जाता है। हालांकि इसे कमज़ोर होना नहीं बोलेंगे, बट ये एक्चुअली में क्या होता है, जब फ्रेम काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं ये इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों बात करते हैं सेल्फी के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है। बाकी अभी हम लोग कुछ जाकर इसके पिक्चर सैंपल्स देखेंगे, लेकिन यहाँ पर नॉर्मल मोड पर फोटो को क्लिक करते हैं और आप देखेंगे सेल्फी की जो क्वालिटी रहती है उम्दा रहती है। आपने अगर इसकी unboxing देखी होगी तो वहाँ पर भी मैंने आपको बताया था कि काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है इसका सेल्फी कैमरा। और आप देख सकते हैं शार्पनेस काफ़ी अच्छी मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है। जो आप देख रहे हैं ये बालों के साइड का हिस्सा बहुत अच्छे से कैप्चर कर पा रहा है और साथ ही साथ फोकस भी कर पा रहा है। ये चीज़ मुझे कहीं ना कहीं थोड़ी सी इंटरेस्टिंग लगी है। और अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल आपको यहाँ पर सेल्फी की परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग देखने को मिलेगी। पोर्ट्रेट मोड यहाँ पर ट्राई करके और देख लेते हैं कि भाई देखें कैसे किस तरीके से फोकस करता है। तो हालांकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ब्लर तो नहीं मिल रहा है अभी, आ, लेकिन देखना ये होगा कि फोकस किस तरीके से रहता है। तो फोकस यहाँ पर एकदम मेंटेन रहता है। शार्पनेस अगेन यहाँ पर आपको देखने को मिली है। हालांकि अगर आप यहाँ पर कंपेयर कराएंगे इसके नॉर्मल मोड से इसकी शार्पनेस को, तो वहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली थी पोर्ट्रेट मोड की अपेक्षा। तो ये भी एक यहाँ पर फीचर रहता है। नाइट मोड दे रखा है, तो इसके बारे में अभी हम लोग बात करते हैं सारे नाइट मोड के, चाहे फ्रंट हो चाहे बैक की। तो उसके लिए हम लोग फटाफट लाइट्स को पहले ऑफ करते हैं। तो दोस्तों रूम के अंदर अभी काफ़ी ज़्यादा अंधेरा है, ऐसे में मैंने नाइट मोड पर स्विच कर लिया है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर फ्रंट पर चेक करते हैं कि क्या परफॉर्मेंस रहती है, तो कुछ सैंपल को क्लिक कर लेते हैं कि क्या परफॉर्मेंस होने वाली है। हालांकि थोड़ा सा प्रोसेसिंग में टाइम लेता है और सैंपल अभी हम लोग बाद में देखेंगे, लेकिन पहले कुछ सैंपल्स को निकाल लेते हैं कि भाई परफॉर्मेंस कैसी रहेगी। तो दोस्तों यहाँ पर सैंपल क्लिक हो गए हैं, फटाफट लाइट को ऑन करते हैं और बात करते हैं इनके सैंपल के बारे में डिटेल से। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप सबसे पहले यहाँ पर नाइट मोड को देख पा रहे होंगे तो हो सकता है आपको इमेजेस क्लियर ना दिख रही हो, लेकिन अगर हम बात करें नाइट मोड की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी आपको काफ़ी ज़्यादा लाइट है तो यहाँ पर चीज़ें क्लियर नहीं दिख रही होंगी, लेकिन परफॉर्मेंस एवरेज परफॉर्मेंस देखने को मिली है। बहुत अच्छा भी नहीं कहेंगे और बहुत ख़राब भी नहीं कह सकते इस चीज़ को। एक चीज़ यहाँ पर देखा है कि कहीं ना कहीं भाई शार्पनेस थोड़ी सी गड़बड़ा जाती है, हालांकि जूमिंग क्वालिटी यहाँ पर ठीक ठाक देखने को मिल गई है, ये एक अच्छी बात रहती है। बात करते हैं यहाँ पर आपको फ्रंट में भी दे रखा गया था तो मैंने उसे भी ट्राई करके देखा है, तो आप देख सकते हैं कि सेल्फी कैमरा से नाइट में कुछ इस तरीके की फोटो आती है, जो कि मैं तो मानता हूं कि ठीक ठाक ही रहती है। मैं बहुत ज़्यादा इसकी तारीफ नहीं करूंगा, लेकिन यहाँ पर कह देता हूं कि नाइट मोड यहाँ पर आपको एवरेज दे रखा गया है। ओवरऑल अगर आप यहाँ पर इसकी क्वालिटी को देख पा रहे होंगे तो आपको थोड़ा ठीक ठाक ही देखने में लगेगी, लेकिन अगर आप फ्लैश ऑन करके लेते हैं या फिर अलग तरीके से कुछ लेते हैं तो आपको वहाँ पर वो चीज़ अलग देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आप बिल्कुल हल्का सा देख पा रहे होंगे और नॉर्मल यहाँ पर मैं यही कहूँगा कि नाइट मोड में आप अगर फ्लैश ऑन करके लेते हैं तो शायद परफॉर्मेंस आपको अच्छी देखने को मिले। तो ये चीज़ रहती है। फिलहाल अभी हम लोग देखते हैं इसके कुछ पिक्चर सैंपल्स और वीडियो सैंपल्स, उसके बाद बात करेंगे कि इसका कैमरा कहाँ पर स्टैंड करता है।
तो दोस्तों यहाँ पर अभी आपने देखे होंगे इसके कुछ पिक्चर सैंपल्स। अगर हम लोग सबसे पहले बात करते हैं इसकी पिक्चर क्वालिटी के बारे में तो काफी ज्यादा कमाल की रहती है। एक चीज यहाँ पर जो गौर करने वाली हो जाती है वो ये कि यहाँ पर जो शार्पनेस आपको देखने को मिली है वो काफी ज्यादा अच्छी रही थी और साथ ही साथ ओरिजिनलिटी को ये मॉडल आपका प्रेफर करता है, इसीलिए ये बन जाता है थोड़ा सा प्रोफेशनल क्वालिटी का कैमरा, जो कि, अ, चूंकि जो नॉर्मल डीएसएलआर वगैरह होते हैं या फिर जो अच्छी, अ, जो बड़े महंगे फोन होते हैं उनमें जो कैमरा आपको दे रखा होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको ओरिजिनलिटी दिखाता है। और अगर आप, अ, प्रोफेशनल कामों के लिए इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे यूट्यूब पर वीडियोस बनाने के लिए या फिर बहुत सारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है वहां पर वीडियोस बनाने के लिए, तो वहां पर ये आपके लिए काफी ज्यादा कंपैटिबल रहेगा। तो मेरी सलाह यही है कि आप इसके कैमरा को देखते हुए अगर कुछ ऐसा करने जा रहे हो तो इसे एक बार ट्राई करके देख सकते हैं। हालांकि फीचर्स तो बहुत सारे इसमें बहुत ज्यादा खास हैं जिसके बारे में आप Unboxing में जाकर देख सकते हैं, लेकिन, अ, इसके सेल्फी कैमरा की अगर बात करी जाए तो उसकी परफॉर्मेंस भी आपको काफी ज्यादा पसंद आएगी। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपको कुछ बेहतरीन Unboxing के साथ, कुछ बेहतरीन Camera Test वगैरह के साथ। अ, तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करके जाइएगा। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।